नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं bhagya guru कार्यक्रम। bhagya guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, शुभ मुहूर्त कब है, शुभ तिथि क्या है, शुभ नक्षत्र क्या है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, ये सारी बात आपको बताऊंगा। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या फायदा होगा, ये भी बताऊंगा। इसके बाद 12 राशियों के बारे में बताऊंगा कि किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, किसको उच्च पद की प्राप्ति होगी, किसको व्यवसाय से लाभ होगा, कौन आयात निर्यात करेगा, कौन ब्यूरोक्रेसी में जाएगा, कौन डेमोक्रेसी में जाएगा, सारी बातें बताऊंगा। किस रंग के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी और सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए bhagya guru कार्यक्रम। बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 13 november 2023, दिन है सोमवार। सूर्योदय होगा सवेरे 6:41 पर, सूर्यास्त होगा शाम को 5:28 पर। आज चंद्रोदय नहीं होगा और चंद्रास्त होगा शाम को 5:18 पर। आज चंद्रमा रहेगा तुला राशि में। कृष्ण पक्ष है, अमावस्या तिथि है और विशाखा नक्षत्र है, सौभाग्य योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है वो 11:43 से लेकर 12:26 तक रहेगा। राहु काल है 8:02 से लेकर 9:23 तक। पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रमा है तुला राशि में, तो जो तुला राशि वाले जातक हैं आज आपके लिए समय बहुत अच्छा, अपने कार्य क्षेत्र में लग जाइए, आपको बड़ी सफलता मिलेगी। और दिशाशूल में यात्रा ना करें, अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो माता पिता का चरण स्पर्श करके दही गुड़ खा के कर सकते हैं। राहु काल में कोई भी बात कम करिए और शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य लाभप्रद होता है। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नमः शिवाय। यह जो महामंत्र है देवाधिदेव महादेव का है। अगर आप इस मंत्र का नियमित जप करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आप प्रगति करेंगे, उत्तरोत्तर विकास होगा और भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसेगी। यदि आपकी कुंडली में चंद्रमा कमजोर है तो इस मंत्र के पढ़ने से आपका आध्यात्मिक विकास होगा, चंद्रमा मजबूत होगा, आप उत्तरोत्तर प्रगति करेंगे। रुद्राक्ष के माले से इस मंत्र का नियमित जप करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब हम बात करेंगे 12 राशियों के बारे में कि आज की 12 राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, किसको राजनीतिक लाभ होगा, सारी बातें बताऊंगा। किस रंग के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से लाभ होगा और सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होगी, धन की स्थिति बहुत अच्छी होगी। अगर आप प्रॉपर्टी खरीदने का बना रहे हैं तो प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। आपके नौकरी में परिवर्तन का योग बन रहा है। माली हालत अच्छी होगी। दूर देश की यात्रा कर सकते हैं और कई महत्वपूर्ण कार्य जो बहुत दिन से सोच रहे हैं वो होने की संभावना बन रही है। धन के लिए समय अच्छा चल रहा है। बीच बीच में थोड़ा चुनौतियां आती रहेंगी आज, लेकिन चुनौतियों को स्वीकार करते हुए आप आगे बढ़ेंगे। प्रॉपर्टी को लेकर के जो विवाद है समाप्त होगा। नौकरी प्राप्ति के लिए आज का दिन उत्तम है और कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकता है, इसका प्रबल योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, धैर्य एवं बुद्धि से कार्य करें। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो अपने बड़ों से, जैसे माता पिता है, भाई बंधु है, गुरुजन, उनसे सलाह लेके ही करिए। उपाय क्या करना, भगवान सूर्यदेव की आराधना करें, जल अर्पित करें। ओम घृणि सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक 5, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है 7। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। नए व्यापार करने के अवसर मिलेंगे, व्यापारिक लाभ मिलेगा। पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी, लेकिन पत्नी के स्वास्थ्य पर ध्यान रखिए। शुभ कार्यों में ज़्यादा धन खर्च होगा। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। माली हालत अच्छी होगी और आर्थिक स्थिति के लिहाज से आज का दिन अच्छा है। रुका हुआ धन प्राप्त होगा, आगे बढ़ेंगे, प्रगति करेंगे। भाइयों का सुख मिलेगा। प्रॉपर्टी वगैरह को लेकर विवाद समाप्त होगा। कोर्ट कचहरी से लाभ होगा। सावधानी क्या बरतनी है, मध्य मार्ग अपनावें, भगवान भोलेनाथ की आराधना करें उपाय में। और आज के लिए शुभ अंक के 7, शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है 7। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपको चारों तरफ से धन लाभ होने का योग बन रहा है। आपकी परेशानियां दूर होंगी। आपको लेखन से धन मिलेगा, धन प्राप्ति का योग बन रहा है। आप माता पिता का सुख प्राप्त होगा, मातृ सुख पितृ सुख मिलेगा। पत्नी का केयर रहेगा और पत्नी का इमोशनल मॉरल मेंटल सपोर्ट मिलेगा। सरकारी नौकरी का योग बन रहा है। विदेश यात्रा कर सकते हैं, विदेश से धन लाभ मिलेगा। यदि आप भूमि भवन प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या रियल एस्टेट में पूंजी निवेश करना चाहते हैं तो आज का दिन शुभ है। नए शुभ कार्य एवं नए सहयोग से कुछ बड़ा कार्य कर सकते हैं तो आज का दिन महत्वपूर्ण है। पूंजी इत्यादि निवेश करने के लिए अच्छा है। उपाय क्या करना है, वाद विवाद से बचें। उपाय क्या करना, भगवान श्री गणेश जी की आराधना करें, हरी वस्तु का दान करें। शुभ अंक 9, शुभ रंग हरा, लक मीटर है 7। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक है, आज आपको ध्यान रखना है कि जो भी आपका विजन है, आइडिया इंप्लीमेंट होगा। नए आइडिया से धन मिलेगा। संतान का सुख प्राप्त होने का योग बन रहा है। पत्नी को नौकरी मिल सकती है। सरकार और राजनीति से बड़ा लाभ होने का योग बन रहा है। भूमि भवन वाहन खरीदने का प्रबल योग बन रहा है। आपको कई महत्वपूर्ण कार्य होने का योग बन रहा है। आपकी अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी और आपकी राजनीतिक स्थिति मजबूत होगी। राजनीति से लाभ मिलेगा, सरकार से लाभ मिलेगा। अचानक यात्रा इत्यादि होने से मन उद्विग्न हो सकता है। सावधानी क्या बरतनी है, नकारात्मक सोच से बचें। उपाय क्या करना है, चंद्रमा की आराधना करें, सफेद वस्तु का दान करें। शुभ अंक 2, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है 8। हरे कृष्ण।
बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। भूमि, भवन, वाहन खरीद सकते हैं, उसका सुख मिलने का योग बन रहा है। संततियों के प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। आज आपको ऋण से मुक्ति मिलेगी। एक्सपोर्ट इंपोर्ट से लाभ मिलेगा। व्यापारिक स्थिति मजबूत होगी। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य हो सकता है। नौकरी में पदोन्नति का योग बन रहा है। आलस्य का परित्याग करना ही श्रेयस्कर रहेगा। मनोबल बढ़ाइए और मनोबल से काम करिए, आपका समय अच्छा चल रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, अपनी भाषा पर संयम बरतें। उपाय क्या करना, लाल वस्तु का दान करिए, आलस्य का परित्याग करिए। गाय को गुड़, पूड़ी और रोटी खिलावें या गाय को हरा चारा खिलावें। शुभ अंक 1, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है 8। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज अपना आलस्य का परित्याग करके अपने कर्म क्षेत्र में लग जाइए। माता पिता के आशीर्वाद से कई महत्वपूर्ण कार्य होंगे। नए प्रकार का व्यापार शुरू करने का अवसर मिलेगा। नया घर खरीद सकते हैं। आज आपको समय आपके लिए बहुत उत्तम है। किसी से सलाह मशवरा लेकर ही कार्य करें, उससे लाभ मिलेगा और बौद्धिक क्षेत्र में विकास होगा। धन में वृद्धि का योग बन रहा है। अगर कोई पूंजी निवेश करते हैं तो लाभप्रद रहेगा। भाई बहन का सुख मिलेगा। प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। रोग और शत्रु परास्त होंगे। षड्यंत्रकारी बेफल रहेंगे। सावधानी क्या बरतने, अपने समय की कीमत को समझें। उपाय क्या करना, भगवान गणेश जी की आराधना करें। पंचमेवा के खीर से हवन करिए। शुभ अंक 2, शुभ रंग है नीला, लक मीटर 7। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। वाणी पर नियंत्रण रखें। लेखन कार्य और साहित्य से धन लाभ मिलेगा। मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। व्यापार में वृद्धि का योग बन रहा है। समय उत्तम है, समय का सदुपयोग करिए। लाभ प्राप्ति होने का योग बन रहा है। रोग और शत्रु से सचेत रहिए। आपका व्यय जो है भोग विलास की चीज़ों में बढ़ेगा और लग्जरी चीज़ों में धन खर्च होगा। नया घर, जमीन, वाहन खरीदने के अवसर मिलेंगे। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, विवादों से बचें। उपाय क्या करना है, भगवान शिव की आराधना करिए और सफ़ेद वस्तु या दूध से बनी चीज़ों का दान करिए। शुभ अंक है 2 और शुभ रंग है ग्रीन, लक मीटर 7। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको अपने गुस्से पर ध्यान रखना। चल अचल संपत्ति से लाभ मिलेगा। ईंट भट्टे का व्यापार करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। नया कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। नई नौकरी और नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। परिवर्तन होने का योग बन रहा है। पत्नी से थोड़ा अनबन हो सकता है। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखें। पराक्रम से धन लाभ मिलेगा एवं मान प्रतिष्ठा में वृद्धि का योग बन रहा है। व्यापार में लाभकारी सौदे होंगे। विद्यार्थियों के लिए सफलता का समय चल रहा है। कैरियर को लेकर के आपको कैरियर धन की प्राप्ति अच्छा होगा। कैरियर में सफलता मिलेगी। धन अर्जित करेंगे। यात्रा हो सकती है, उसका प्रबल योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, वाणी पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें। लाल वस्त्र का दान करें। शुभ अंक 4, शुभ रंग है सुर्ख लाल, लक मीटर 7। हरे कृष्ण।
बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपको शिक्षा में लाभ मिलेगा, आपकी यश पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, संतान सुख और पत्नी से प्रेम बढ़ेगा, सरकारी नौकरी मिलने का योग बन रहा है, पदोन्नति भी हो सकता है, विदेश यात्रा जाने का योग बन रहा है। आज आपको शिक्षा के क्षेत्र में लाभ मिलेगा, प्रमोशन हो सकता है, व्यापार में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो लाभ होगा, जोखिम उठाना आपके लिए लाभप्रद है, नौकरी इत्यादि में पदोन्नति होगी। आपके रोग और शत्रु और विरोधी परास्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, दिल के बजाय दिमाग से निर्णय लें। गाय को खिचड़ी और दाल भरी पूड़ी खिलावें। शुभ अंक है 1, शुभ रंग है हल्का पिंक, लक मीटर 6, हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको तेज गति की गाड़ी नहीं चलानी है, आपने को सावधानी से रहना है। समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, यश बढ़ेगा। पत्नी के स्वास्थ्य पर ध्यान रखें। भूमि, भवन, वाहन खरीदने का अवसर मिलेगा, पत्नी का सहयोग मिलेगा। नए व्यापार से धन लाभ का योग बन रहा है, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा होगी, देश विदेश की यात्रा से धन मिलेगा, मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, शुभ कार्य होने का योग बन रहा है, यात्रा से लाभ होगा तथा व्यापार में अगर कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, शनिदेव की आराधना करें और शनिदेव को शनि मंदिर में जाके सरसों के तेल का दीपक जलावें। ओम संग शनैश्चराय इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक 4, शुभ रंग सफेद, लक मीटर 7, हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपको मेहनत से धन अर्जित करेंगे, घर वाहन खरीदने का योग बन रहा है, परिस्थितियां अनुकूल है, पिता का आशीर्वाद प्राप्त होगा, विदेश जाने का अवसर मिलेगा, इंडस्ट्री वगैरह लगा सकते हैं। अपने खर्चों पर नियंत्रण करें और कई महत्वपूर्ण कार्य आपका हो सकता है। समय बेहद शुभ है, आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी, मनोबल बढ़ेगा, विरोधियों से थोड़ा कष्ट मिल सकता है। शुभ घटनाओं के होने का संकेत मिल रहा है, आपकी प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, रुका हुआ कार्य संपन्न होगा। सावधानी क्या बरतनी, शेयर में पूंजी निवेश न करें। उपाय क्या करना, हनुमान जी की आराधना करिए और शनिवार को लोहे की कोई वस्तु या लोहे संबंधित कोई चीज न खरीदिए। शुभ अंक 4, शुभ रंग भूरा, लक मीटर 7, हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपको मेहनत से आर्थिक लाभ प्राप्त होगा, सरकार और राजनीति से लाभ का योग बन रहा है, संतान और माता पिता का सुख प्राप्त होगा, आय के नए संसाधन होंगे। आज का समय आपके लिए उत्तम है, रुका हुआ कार्य संपन्न होगा, योजनाएं लाभप्रद होंगी। बहुत दिनों से चिर प्रतीक्षित जो रुका हुआ कार्य संपन्न होगा। अगर पूंजी निवेश करते हैं तो लाभकारी होगा, भागदौड़ बनी रहेगी और कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो उसमें आपको लाभ मिलेगा, प्रगति का योग बन रहा है, शिक्षा के क्षेत्र से धन मिलेगा और आपकी विघ्न बाधाएं समाप्त होंगी। माता पिता के सहयोग से किसी नए कार्य को करिए। सावधानी क्या बरतें, कटु भाषा का प्रयोग न करिए। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की पूजा करिए। शुभ अंक 3, शुभ रंग है लाल, लक मीटर 8, हरे कृष्ण। बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 13 november. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आप खूब प्रगति करिए, आपका चतुर्दिक विकास हो, आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday.
आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है 4। तो 4, 13, 22, 31 तिथि के जो जन्म जातक हो तो उनका मूलांक होता है 4। 4 वाले लोगों के लिए वर्ष बहुत महत्वपूर्ण है। यह वर्ष आपके लिए धन के दृष्टिकोण से अच्छा है। चतुर्थिक विकास होगा, भूमि भवन वाहन खरीद सकते हैं, प्रगति प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, भूमि भवन से लाभ मिलेगा, माता पिता से लाभ मिलेगा, स्थिति अनुकूल है, जो प्रयास करेंगे उसमें सफलता मिलेगी। जुलाई से लेकर के दिसंबर तक का कालखंड अच्छा है और जनवरी से लेकर जून तक का जो कालखंड है बहुत महत्वपूर्ण है, स्वर्णिम है। इसमें चतुर्थिक विकास, प्रगति, नया मेहमान और आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी। पुनः जुलाई से लेकर दिसंबर तक का कालखंड आपके लिए स्वर्णिम है। इसमें उत्तरोत्तर विकास होगा, सारे आपके बने हुए काम और बनते जाएंगे और रोग और शत्रु परास्त होंगे। सावधानी क्या बरतनी है? जल्दबाजी में कोई कार्य न करें और दूसरों पर भरोसा न करें, अपनी गोपनीयता बरतें। उपाय क्या करना है? भगवान भोलेनाथ की आराधना करिए, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करिए और ध्यान रखिए कि आप पूरा वर्ष सफ़ेद वस्तु का दान करिए, भगवान शिव जी का दर्शन करिए और माता पिता का आशीर्वाद लीजिए, आपके लिए वर्ष अच्छा रहेगा। अब हम बात करेंगे आज के गुरु के नुस्खे की। तो आज हम आपको बताएंगे कि अगर किसी वजह से आपको दिक्कत हो रही है, जैसे ये सोमवार होता है, इसका प्रतिनिधित्व ग्रह करने वाला चंद्रमा है, चंद्रमा मन का कारक होता है। तो चंद्रमा की वजह से व्यक्ति का मन में बिखराव होता है, एकाग्रता नहीं होती, व्यक्ति नेगेटिव थॉट में चला जाता है, सारा मामला सोच का होता है। तो सोच पॉजिटिव रखिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो आज आपको क्या करना है कि पूरे वर्ष पर्यंत आपको जो गुरु के नुस्खे में ध्यान रखना है कि अगर आपका चंद्रमा खराब है तो चंद्रमा को कैसे मजबूत करें। अगर आपकी कुंडली में 1, 4, 7, 10 में चंद्रमा नीच का है तो आपको घबराहट होगी, बेचैनी होगी, इमोशनल सब अपने को ध्यान रखिए। तो क्या करिए कि खीर बनाइए, गरीबों में बांट दीजिए और दूध से बनी वस्तु क्या करिए कि मंदिर में दान करिए और जिनका है वो सफ़ेद वस्तु का दान करिए जिनका है। तो ये पूरे वर्ष पर्यंत करिए, 21 सोमवार आपको काफ़ी लाभ मिलेगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। bhagya guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए News State उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।